हेलो फ्रेंड्स, आपका मेरे यूट्यूब चैनल easy method में स्वागत है। आप सब कैसे हैं? मैं ठीक हूँ। आज की वीडियो में मैं शेयर करूँगी कि पुराने दुपट्टे या पुरानी साड़ी जो हो जाती हैं, उनसे भी हम बहुत अच्छी चीज़ें घर के लिए तैयार कर सकते हैं। कपड़े के छोटे छोटे जो पीस बच जाते हैं, उनसे हम घर के लिए बहुत सुंदर और काम की चीज़ें तैयार कर सकते हैं। ये देखिए, ये मेरे पास थे कपड़े के पीस। एक देखिए, इतना छोटा सा मेरे पास कपड़े का पीस था। इसको जॉइंट करने के लिए दो और मैंने जहाँ पर देखिए सेम साइज़ के कपड़े के पीस लिए हैं। आपके पास जितने भी साइज़ के कपड़े के पीस हों, आप उतने साइज़ से बना सकते हैं। एक पीस को उठाते हुए दूसरे पीस के ऊपर रखकर ऐसे सिलाई लगानी है। ये मैंने सिलाई लगा दी है। अब जो दूसरा पीस था उसको भी देखिए ऐसे उठाते हुए रखना है और सिलाई लगानी है। तो ये तीन पीस अटैच हो जाएंगे। ये देखिए ऐसे हमने एक पीस तैयार करना है। ये देखिए ऐसे छोटे छोटे पीस भी जोड़कर हम एक बड़ा पीस तैयार कर सकते हैं। तो मैंने ये देखिए एक पीस ये तैयार कर लिया है और एक पीस नीचे लगाने के लिए सेम साइज़ का लेना है। ये भी देखिए मेरे पास छोटे पीस थे, बीच में मैंने सिलाई लगाकर एक पीस और तैयार कर लिया है। ये नीचे वाली साइड आएगा। तो जो कपड़े का सीधा साइड है वो हमने ऊपर वाली साइड रखने हैं। दोनों कपड़े के पीस सीधे साइड ऊपर वाली साइड आने चाहिए। जो सिलाई लगाई थी वो बीच में आ जाएगी। ये देखिए ऐसे हमने रखना है। और अब देखिए एक साइड मैं सिलाई लगा देती हूँ। ये देखिए ऐसे सिंपल हमने सिलाई से ये दो पीस अटैच करने हैं। अभी एक साइड ही मैंने सिलाई लगाई है। ये देखिए ऐसे सिलाई लगा दी। तो अब इसका थोड़ा गैप छोड़ते हुए हमने बाकी सिलाई लगानी है। 1.5 इंच का देखिए मैं ऐसे गैप छोड़ते हुए सिलाई लगा दूंगी। ये आपसे अगर सीधी सिलाई ऐसे नहीं लगती तो आप पहले लाइन ड्रॉ कर लें, उसके बाद सिलाई लगा सकते हैं। तो ये सिलाई आसानी से लग जाएगी। तो ये पूरे पीस के ऊपर हमने ऐसे ही सिलाई लगानी है। ये आसानी से बन जाता है। हम वेस्टेज चुन्नी, दुपट्टे या पुरानी साड़ी जो फट जाती हैं, ख़राब हो जाती हैं, हम उनका यूज़ नहीं करते, फेंक देते हैं, तो हम उनसे ये बना सकते हैं। ये काफ़ी सॉफ्ट बनता है और बनाने के बाद इसकी लुक भी बहुत सुंदर आती है। ये छोटा या बड़ा आप अपने ज़रूरत के हिसाब से बना सकते हो, जितनी भी आपको ज़रूरत हो। अगर ये बड़ा गद्दा बनाने की ज़रूरत हो तो आप बड़ा तैयार कर सकते हैं, अगर छोटा बच्चों के लिए बनाना चाहते हैं तो ये छोटा भी बना सकते हैं। ये फ्लोर सीटिंग सोफ़ा भी बन के तैयार हो जाता है। आजकल जैसे सर्दी है तो धूप में बैठने के लिए भी ये गद्दा काफ़ी सॉफ्ट होगा, तो हम इसका यूज़ कर सकते हैं। अगर हम बाहर कहीं पिकनिक पर भी जाते हैं तो इसको साथ लेकर जा सकते हैं, क्योंकि ये बहुत सॉफ्ट बनता है और इसका वज़न भी ज़्यादा नहीं होता। ये देखिए मैंने पूरे पीस के ऊपर सिलाई लगा दी है। ऐसे देखिए हमने सिलाई लगानी है। ये दो पीस थे कपड़े के, तो इसके ऊपर ये देखिए ऐसे सिलाई लगा दी है। तो बीच में से देखिए ऐसे दोनों साइड से ये ओपन है। ये देखिए दोनों साइड से ये ओपन है, तो ऐसे देखिए बन के ये तैयार हो गया। तो अब मैंने जो दुपट्टे लिए थे पुराने, बीच में साड़ी भी थी पुरानी जो बेकार थी, तो मैं उसका यूज़ करूँगी। ये देखिए हमने ये पहले ऐसे देखिए इकट्ठा करके हुए देखना है कि कितना हमने ये गद्दा मोटा बनाना है या थोड़ा पतला बनाना है, उस हिसाब से हम ये दुपट्टे ऐसे कट कर लें। तो ये देखिए ऐसे पीस दुपट्टे के कट करते जाएंगे। या ये आपके पास साड़ी है तो साड़ी के भी आप ऐसे पीस कट कर लें। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे लाइक करना, शेयर करना। जो मेरी वीडियो पर पहली बार आए हैं प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है। जिन्होंने सब्सक्राइब करके रखा है उनका मैं दिल से धन्यवाद करती हूँ। ये देखिए मैंने दुपट्टे सब कट कर लिए थे। अब दुपट्टे के पीस को ऐसे देखिए इकट्ठा करते हुए सेफ्टी पिन लगानी है। ये देखिए मैं सेफ्टी पिन लगा देती हूँ और सेफ्टी पिन लगाने के बाद इसमें देखिए ऐसे बीच को पिरो देना है। ऐसे देखिए बीच को निकालते जाएंगे और ये दूसरी साइड सेफ्टी पिन निकल जाएगी। तो हम इस आसान तरीके से ऐसे सेफ्टी पिन से दुपट्टे के पीस बीच में से निकाल दें। ऐसे ही हमने दुपट्टे के पीस फिल करने हैं। ये देखिए ऐसे सेफ्टी पिन को निकाल दें तो ये देखिए ऐसे चुन्नी बीच में से निकल जाएगी। और ऐसे पूरे पीस के ऊपर हमने ये चुन्नी के जो पीस कट किए थे उनको निकालना है। ये देखिए दूसरी साइड भी सेफ्टी पिन से हम आसान तरीके से निकाल सकते हैं।
ये गद्दा बिल्कुल फ्री में बन के तैयार हो जाएगा, क्योंकि दुपट्टे पुराने थे तो हम इनका यूज़ नहीं करते थे। साड़ी ख़राब हो गई थी, फट गई थी, उसका भी हम यूज़ नहीं करते थे और कपड़े के छोटे छोटे पीस थे वो हमने लिए हैं। और बस थोड़ी मेहनत इसके ऊपर ज़रूर हमें करनी पड़ती है, बाकी हमारा इसके ऊपर एक रुपया तक भी खर्च नहीं हुआ। हमने ऐसे ही सारे दुपट्टे इसमें फिल करने हैं। ये देखिए इस तरीके से हम इसमें दुपट्टे फिल कर दें। ये देखिए मैंने सारे दुपट्टे फिल कर दिए हैं। जो एक्स्ट्रा है उसको हम कट कर दें, पर कट करने से पहले इसके ऊपर किनारे पर हम सिलाई लगा दें। तो पहले मैं देखिए सिलाई लगा देती हूँ, उसके बाद जो भी एक्स्ट्रा है उसको मैं कट कर दूँगी। ये मैं देखिए सोलह नंबर की सुई पर ही सिलाई कर रही हूँ, तो सोलह नंबर की सुई भी इसके ऊपर आसानी से चल जाती है। ये देखिए जो एक्स्ट्रा दुपट्टे बाहर वाली साइड थे उनको मैं कट कर देती हूँ। तो हम सिंपल जो सिलाई मशीन है उससे हम बना सकते हैं। तो ये देखिए ऐसे मैंने कट कर दिया है। तो अब इसकी जो पीछे वाली साइड है देखिए उसको फ्रंट पर लेते हुए एक और मैंने कपड़े का पीस लिया है। ये देखिए ये सीधी साइड है और मैंने ये उल्टी साइड की है, तो एक और मैंने कपड़े का पीस लिया है। ये मैंने लिया है, ये देखिए फोर इंच ये पीस है। इसको मैं पहले डबल कर लेती हूँ। ये देखिए डबल कर लिया। तो ऐसे देखिए किनारी पर रखते हुए मैं सिलाई लगा देती हूँ। तो ये देखिए ऐसे सिंपल तरीके से हमने इस पट्टी को अटैच करना है। ये पूरे पीस के ऊपर हमने ऐसे ही पट्टी अटैच करनी है, क्योंकि जो इसके रफ एजिस हैं साइडों पर वो भी फिनिश हो जाएंगे। ऐसे देखिए मैंने ये पट्टी लगा दी। अब सीधी वाली साइड करते हुए ये पट्टी देखिए ऐसे फोल्ड करते हुए इसके ऊपर सिलाई लगानी है। ये देखिए ऐसे सिलाई लगानी है। ऐसे ही हमने चारों साइड इस पट्टी से फिनिश करनी है। और जब ये बन के तैयार हो जाता है तो बहुत सुंदर देखने में लगता है और काफ़ी घर में यूज होता है। तो हम ये ऐसे बना सकते हैं। ये देखिए चारों साइड मैं ये पट्टी लगा देती हूँ। इसका हम यूज बेड शीट की तरह भी कर सकते हैं। अगर हमारे घर में छोटे बच्चे हैं तो हम उनके लिए भी इसका यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये काफ़ी सॉफ्ट बन के तैयार होता है। जो दुपट्टे स्पॉन के साड़ी होती हैं वो काफ़ी सॉफ्ट होती हैं, तो इसलिए ये जो गद्दा है ये भी काफ़ी सॉफ्ट बन के तैयार हो जाता है। अगर हम इसको मार्केट में लेने जाते हैं तो काफ़ी कॉस्टली ये मिलते हैं।
अगर आप गद्दा नहीं यूज़ करना चाहते तो फ्लोर मैट की तरह भी सर्दियों में यूज़ कर सकते हैं, जो कि काफ़ी सॉफ्ट होता है। ये देखिए, ये बनने के बाद कितना सुंदर और प्यारा बन के तैयार हो गया। तो और दूसरा ये है कि ये वॉशेबल भी है, हम इसको वॉश भी कर सकते हैं जब गंदा हो जाए, क्योंकि ये कपड़े से बना हुआ है तो हम इसको वॉश कर सकते हैं। और जब हमें ज़रूरत ना हो तो हम इसको इकट्ठा करके भी एक साइड पर रख सकते हैं। ये देखिए, ऐसे ही थोड़ी जगह में भी ये इकट्ठा करके हम रख सकते हैं।